movie की स्टार्टिंग ली की बड़ी बहन की शादी से होती है। ली देखती है कि किस तरह से उसकी बड़ी बहन का पति उसकी बहन को किस कर रहा है। तभी वहाँ पर ली का बॉयफ्रेंड आ जाता है। इसका नाम पीटर है। पीटर ली को डांस करने के लिए बोलता है तो ली डांस कर रही होती है। तभी उसके डैड उससे बात करने आते हैं। ली असल में एक मेंटल डिप्रेशन का शिकार है। पिछले कई सालों से उसके पेरेंट्स की लड़ाई होती रहती है। ली के डैड जब गुस्सा होते हैं तो उसकी माँ को बहुत ही बुरी तरह से पीटते हैं। यही सब देखकर ली डिप्रेशन में चली जाती है। वो अपने आप को हर्ट करना शुरू करती है। पहले तो वो अपने घर की चीज़ों से अपने आप को मार दिया करती थी। उसे छोटी मोटी चोटें लगती थी तो उसकी माँ उसे संभाल लेती थी। पर बाद में उसकी माँ को रियलाइज़ हुआ कि ऐसे तो ली की हालत में कोई सुधार नहीं आएगा, इसलिए उसकी माँ ने घर की सारी खतरनाक चीज़ों को उससे छुपा कर रख दिया। पर ली भी एक कदम आगे निकली। उसने खुद को हर्ट करने का एक नया तरीका निकाल लिया। उसने बचपन का एक बॉक्स निकाला, उसमें से उसने खिलौने निकाले और खिलौनों की जगह उसमें उसने कुछ चाकू रख दिए। जब भी वो अपने पेरेंट्स को लड़ते हुए देखती है, वो उन चीज़ों से अपने आप को हर्ट करती है, इसलिए उसे मेंटल असाइलम भेज दिया जाता है। वहाँ भी उसमें कोई सुधार नहीं आता, उसकी माँ उसे वापस ले आती है। अब ली को लगता है कि अगर वो अपनी माँ को खुश देखना चाहती है तो उसे खुद को खुश रहना होगा, इसलिए वो टाइपिंग सीखती है और फिर जॉब ढूंढना शुरू करती है। एक घर के आगे लिखा है, secretary रिक्वायर्ड। ली अपनी माँ के साथ इस जॉब के लिए जाती है। उसकी माँ कार में बैठकर उसका इंतज़ार कर रही है और ली घर के अंदर जाती है। वो देखती है कि घर के अंदर तो कोई भी नहीं है। इसके बाद वो यहाँ के बॉस से मिलती है। वो कहती है कि वो यहाँ पर secretary की जॉब के लिए आई है। बॉस का नाम मिस्टर ग्रे है। ग्रे बहुत ही अजीब किस्म का है। हाल ही में उसने अपनी पुरानी secretary को निकाल दिया और वो भी उसे मार पीट कर, वो उसे काफ़ी ज़्यादा मारा करता था। वो ली से कहता है कि तुम इस जॉब के लिए ज़्यादा क्वालिफाइड हो, तुम जैसी पढ़ी लिखी लड़की ये जॉब नहीं कर सकती। ली कहती है कि मुझे तो यही जॉब करनी है। ग्रे उसका टेस्ट लेना चाहता है। वो उसे कॉफ़ी बनाने के लिए कहता है। यहाँ ली अपने आप को गीला कर लेती है। उसके बूब्स पानी में गीले होने की वजह से दिखने लगते हैं। ग्रे की नज़र उस पर जाती है, जिस वजह से ग्रे ली को जॉब पर रख लेता है। वो उसे अलग अलग असाइनमेंट देता है। कई बार तो वो उससे झाड़ू भी लगवाता है। उसके हाथों को बांध देता है और फिर उससे प्रिंट आउट निकलवाता है और उसके हाथों को बांधकर उससे कॉफ़ी भी बनवाता है। ली इन सभी कामों को बहुत ही शौक से करती है। उसे ये सब करके मज़ा आने लगा है। फिर हमें ग्रे का एक सीक्रेट पता चलता है।
जब भी ग्रे की सेक्रेटरिया कोई गलती करती है, तब ग्रे के अंदर घपाघप करने की इच्छा बढ़ने लगती है। जब ली को ये बात पता चलती है तो उसे तो ग्रे के साथ घपाघप करना ही है, इसलिए अब उसने जानबूझकर गलतियाँ करना शुरू कर दिया है। जब भी ली गलतियाँ करती है, तब तब ग्रे की संभोग करने की भावना अपने चरम सीमा पर आ जाती है और जब भी ली गलती करती है तो वो उसे टेबल के पास ले जाता है। वो कहता है कि तुम डॉगी स्टाइल में लेट जाओ। ली ऐसा ही करती है। इसके बाद ग्रे उसके कपड़े उतारने लगता है, उसकी स्कर्ट को ऊपर उठाता है, उसकी पैंटीज को नीचे गिराकर उसके साथ संभोग करने लगता है। अब ली को इस खेल में और ज़्यादा मज़ा आने लगा है। जब भी उसे संभोग करने की इच्छा होती है, वो जानबूझकर गलती करती है। ग्रे उसके साथ संभोग करता है। अब उसे सेक्स की लत लग गई है। वो पीटर को भी संभोग करने के लिए बोलती है, पर पीटर उसे सेटिस्फाई नहीं कर पाता। पीटर नॉर्मल तरीके से संभोग करता है, जबकि ली को वाइल्ड तरह से संभोग करना पसंद है। लेकिन पीटर आखिर में अपनी हार मान जाता है। अब ली ग्रे के पास जाती है। ग्रे को उकसाने के लिए वो जानबूझकर टाइपिंग किए हुए डॉक्यूमेंट्स में केचुए डाल देती है। इससे ग्रे फिर से एग्रेसिव हो जाता है। वो ली के साथ फिर से घपाघप करता है। कुछ दिनों के बाद ग्रे ली से कहता है, तुम ये जॉब छोड़कर चली जाओ, मुझे ये सब बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। ली कहती है कि मैं किसी भी हालत में ये जॉब छोड़कर नहीं जाऊंगी, मैं यहीं रहूंगी, मुझे यहीं अच्छा लगता है। ग्रे नहीं मानता तो ली उसे थप्पड़ मारती है। ली उसे ये भी कहती है कि वो उसे अब प्यार करने लगी है, वो secretary बनकर भी यहाँ खुश है। पर ग्रे के बार बार बोलने पर ली ने ये जॉब छोड़ दिया है। कुछ दिनों के बाद ली की शादी पीटर से हो रही होती है। ली पूरी तरह से एक दुल्हन बनकर तैयार है। उसकी माँ जैसे ही बाहर जाती है, ली को ग्रे के साथ बिताए हुए पल याद आने लगते हैं। उसे लगता है कि वो ग्रे के साथ ही खुश रहेगी। वो दौड़ती हुई ग्रे के पास जाती है। ग्रे उसे मना कर देता है। वो कहता है कि मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं है, मैं तुम्हें जॉब पर नहीं रख सकता। ली कहती है कि वो उससे प्यार करती है और वो उसे छोड़कर कहीं नहीं जाने वाली। फिर ग्रे ली को पनिशमेंट देता है। ली चेयर पर बैठी होती है। ग्रे ली को कहता है, तुम अपने हाथों को टेबल पर रखो और तब तक मत हटाना जब तक मैं मना ना कर दूं। ग्रे ली का टेस्ट लेने के लिए उसे कॉल करता है ताकि ली फ़ोन उठाने के लिए अपने हाथ हटाए, पर ली ऐसा नहीं करती। ग्रे पीटर को बुलाता है। पीटर आकर ली को मनाता है, पर ली फिर भी नहीं मानती। अगले दिन ली की माँ उसे समझाने के लिए आती है। वो उसे खाना खाने के लिए बोलती है, पर ली खाने से भी मना कर देती है। ली की माँ के रिलेटिव भी उसे समझाने के लिए आते हैं। सब अपनी तरफ से कोशिश कर लेते हैं, पर ली किसी की भी नहीं मानती। वो अपने हाथों को टेबल से हटाती नहीं है। उसे चाहिए तो सिर्फ ग्रे। यहाँ काफ़ी लोगों की भीड़ जमा हो जाती है। तीन दिन बीत चुके हैं। ली ने ना तो कुछ खाया है और ना ही वो वहाँ से हिली है। वो वॉशरूम भी नहीं जाती। उसकी हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। लास्ट में ग्रे यहाँ आता है।
वो देखता है कि ली अब बेहोश हो चुकी है, पर उसके हाथ अभी भी टेबल पर है। वो ली को अपनी गोद में उठाकर बाथरूम में ले जाता है। यहाँ वो उसके धीरे धीरे कपड़े उतारता है, उसे पूरा नंगा करके उसकी बॉडी को साफ करता है और तभी उसके अंदर संभोग करने की इच्छा होती है और फाइनली दोनों बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से संभोग करते हैं। ये सब करके दोनों अच्छा फील करते हैं और कुछ दिनों के बाद दोनों शादी कर लेते हैं और शादी के बाद भी दोनों बहुत ही अजीब तरह से संभोग करते रहते हैं और यहीं पर ये मूवी एंड हो जाती है। ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।